Album toolkit में आप ऑटोमेटिक कलर करेक्शन और ऑटोमेटिक रिटचिंग भी कर सकते हैं। ये कैसे करना है, आइए देखते हैं। ओके, यहाँ पर मैंने एक टेम्पलेट ओपन करके रखा है जिसमें मैंने चार अलग अलग कलर कास्ट वाले फ़ोटोज़ को फिल किया है। फर्स्ट वाले इमेज में आप देख सकते हैं ब्लू कलर कास्ट है, सेकंड वाले में बहुत ज़्यादा येलो कलर कास्ट है, इसमें स्किन पे येलो कलर कास्ट है और इस इमेज में रेड कलर कास्ट है। ये जो कलर करेक्शन का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको इमेज कैटेगरी में जाना है, राइट क्लिक करना है और यहाँ ऑटो कलर करेक्शन। ये ऑप्शन पीएसडी टेम्पलेट में भी काम करता है एल्बम डिजाइनिंग के टाइम, और इंडिविजुअल सिंगल इमेज में भी काम करता है। यहाँ पर देखिए मैं एक इमेज ओपन कर लेता हूँ। इस इमेज को मैंने ड्रैग करके यहाँ ओपन कर लिया। ओके, आपको क्या करना होता है, सबसे पहले मैं सिंगल इमेज में करके बताता हूँ। आपको क्या करना है, राइट क्लिक और यहाँ auto colour correction, automatic process होगा, ये बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पर आपको मिडिल वाले आई ड्रॉपर टूल को सेलेक्ट करके इस कलर पे क्लिक कर देना है, जो भी कलर यहाँ पर शो होगा उस पर क्लिक कर देना है और ओके कर देना है। बस इतना ही करना है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन पे जो येलोइश कलर टोन था, यहाँ पर आप इन दोनों इमेज को आप देखिए, यहाँ पर आप स्क्रीन पे देख सकते हैं येलोइश कलर टोन था वो हट गया है। आइए इसे मैं कर देता हूँ क्लोज। ओके, अब यही काम हम लोग करते हैं एल्बम पेज में। आप चाहें तो सिंगल इमेज सेलेक्ट करके भी कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो मल्टीपल इमेजेस में भी सभी को एक साथ सेलेक्ट करके कलर करेक्शन कर सकते हैं। ये देखिए मैंने इसे सेलेक्ट किया, इसे सेलेक्ट किया, इसे सेलेक्ट किया और इसे सेलेक्ट किया। अब मैं यहाँ राइट क्लिक करता हूँ, ऑटो कलर करेक्शन, ऑटोमेटिक एक एक करके इमेज ओपन होती जाएगी। आपको मिडिल आई ड्रॉपर टूल लेना है, यहाँ पर जो भी कलर शो होगा उस पर क्लिक कर देना है, ओके करना है। यहाँ पर देखिए सेकंड इमेज ओपन हो गई है, आई ड्रॉपर टूल लिया मैंने, यहाँ पर क्लिक कर दिया, ओके किया। अब थर्ड इमेज ओपन हो गई है, सेम प्रोसेस हो रहा है। मैंने आई ड्रॉपर टूल लिया, यहाँ पर क्लिक किया, ओके किया। अब फोर्थ इमेज ओपन हो गई है और उसमें प्रोसेस हो रहा है। मैंने आई ड्रॉपर टूल लिया, यहाँ पर क्लिक किया, ओके। बस इतना ही करना है और आपके सभी फ़ोटो में कलर करेक्शन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस फोटो में भी कलर करेक्शन हो गया है। मैं आपको कंट्रोल जेड करके बताता हूँ। कंट्रोल जेड, कंट्रोल जेड, पहले इमेज ऐसी थी और बाद में कैसी हो गई, ऐसी हो गई। इस इमेज को भी देखिए, कंट्रोल जेड, पहले इमेज ऐसी थी वो ऐसी हो गई। यहाँ पर भी आप कलर करेक्शन देखिए, कंट्रोल जेड, पहले इमेज ऐसी थी ऐसी हो गई। यहाँ पर भी आप इस फोटो में देखिए, कंट्रोल जेड, पहले इमेज में इस टाइप से रेड कलर कास्ट था वो अब ठीक हो गया है।